चलिए दोस्तों, तो हम इस सीरीज़ में अभी तक काफ़ी कुछ कर चुके हैं। तो अभी हमने पिछले वीडियो में how to install Keil, Keil आप लोगों ने पूरा इंस्टॉल कर लिया है, मुझे पूरा विश्वास है। नहीं करा है तो हमारा पिछला वीडियो देखिए और Keil Software को इंस्टॉल कर लीजिए। अब हम क्या कर रहे हैं, हम अपना पहला प्रोग्राम लिखने जा रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे हम पहला प्रोग्राम लिखेंगे और आपको बताएंगे कि वो कैसे काम करता है। साथ में आप ये भी ध्यान रखिए कि आपको एक बार Embedded समझ में आ जाएगा तो आप किसी भी microcontroller पे उसको आप चला सकते हो। आप अभी ये मत सोचो कि मेरे को ये कंट्रोलर सीखना है, वो कंट्रोलर सीखना है। सारे कंट्रोलर सेम रहते हैं, आप थोड़ा-थोड़ा अंतर आता है। अगर आपको एक बार कहानी समझ में आ जाएगी तो आप कुछ भी, किसी भी कंट्रोलर को चला पाएंगे। एक बाइक आ जाएगी, आप कोई कितना भी बाइक चलाइए, कोई एक कार आ जाएगी, आप कितना भी कार चलाइए, उसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं रहता। थोड़ा बहुत इधर उधर होते से आप उसको चलाने लगेंगे। ठीक है, तो आप बिल्कुल इसकी चिंता मत कीजिए कि ये कंट्रोलर है वो कंट्रोलर है। ठीक है, अपन आगे चालू करते हैं। तो अब हमारा पहला प्रोग्राम है how to write first program in Keil. तो चलिए इसके लिए डायरेक्टली Keil में ही चलते हैं। तो देखिए ये Keil, Keil pro, Keil Software है। यहाँ पे जब आप इसे ऑन करेंगे ये ऐसा स्टार्ट हो जाएगा। आप जाइए प्रोजेक्ट में जाइए और न्यू प्रोजेक्ट लिखिए। न्यू प्रोजेक्ट जाके मान लीजिए आपको जो भी प्रोजेक्ट बनाना है अपने प्रोजेक्ट का नाम दीजिए। मान लीजिए मैं एड वन के नाम से प्रोजेक्ट बना रहा हूँ, ऐसा करके। और, अ, अब मुझे microcontroller चूज़ करना है तो microcontroller चूज़ करिए eight nine, eight nine S five two five one, कोई सा भी आप चूज़ कर सकते हैं। फाइव टू चूज़ करिए और उसे ओके करिए। स्टार्टअप फाइल हमें नहीं चाहिए, बाद में हम आपको बताएंगे क्या होती है और इसको कैसे यूज़ करना है, अभी नहीं चाहिए। देखिए हमारा प्रोजेक्ट रेडी हो गया है, यहाँ पे प्रोजेक्ट हमारा बन चुका है। अभी क्या है, इसके अंदर कोई फाइल नहीं है, तो चलिए हम अपनी एक पहली सोर्स कोड ऐड करते हैं। इसके लिए आप यहाँ जाइए, ऐड कीजिए असेंबली फाइल और असेंबली फाइल का नाम। अच्छा, मैं आपको ये और बता दूं कि असेंबली फाइल हम क्यों सीख रहे हैं और इसकी हमें क्या ज़रूरत है। ऐसा मत सोचना कि असेंबली लैंग्वेज आउटडेटेड हो गई है, ऐसा कुछ नहीं है। असेंबली लैंग्वेजेस सबसे ज़्यादा हार्डवेयर के पास अगर कोई लैंग्वेज है तो वो असेंबली लैंग्वेज ही है। आपको असेंबली लैंग्वेज से जितना आसानी से समझ में आएगा उतना आपको किसी और लैंग्वेज सी, पाइथन वगैरह से समझ में नहीं आएगा, क्योंकि क्या है, ये जो असेंबली लैंग्वेज होती है ये हार्डवेयर के बहुत ज़्यादा करीब होती है, सबसे ज़्यादा करीब लैंग्वेज यही है। तो इसलिए अगर आपको एक बार ये लैंग्वेज समझ में आ गई, ये आपको लाइफ टाइम के लिए हेल्प करने वाला है। ठीक है, तो आप ये मत सोचना कि असेंबली है और आउटडेटेड है और ऐसा कुछ नहीं है, ये सबसे पावरफुल लैंग्वेज है और आपको इसका नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए तो प्रोग्राम लिखते हैं, अपना प्रोग्राम लिखते हैं। तो ओ आर जी जीरो, अभी मैं थोड़ी देर में इसका सब सारी चीज़ों का मतलब बता दूंगा। मूव ए कॉमा हैश, मान लीजिए जो भी हमें वैल्यू डालनी है वो हमने डाल दी इसके अंदर। फिर हमने इसको मूव, मान लीजिए हमारे एक दूसरा रजिस्टर है उसमें मूव कर दिया। मान लीजिए फिर से मैं इसमें एक नई वैल्यू डालता हूँ, एक हैश, Zero zero three H, zero zero three H, फिर मैंने मान लीजिए मैं इसको ऐड कर देता हूँ, add A comma R one. ये मैंने अभी क्या किया है, मैं एक मिनट में आपको समझाता हूँ ये प्रोग्राम को। और मेरा फाइनल रिजल्ट अभी एक्यूमुलेटर में आ चुका है, तो मैं इसको मूव कर देता हूँ एक्यूमुलेटर का वैल्यू उसमें, प्रोग्राम मेरा ख़त्म कर देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ क्या किया है, एक्यूमुलेटर में को मैंने कोई वैल्यू ली है पाँच। अगर आपको ये कुछ पता नहीं है तो कुछ बिल्कुल चिंता मत करिए, ये बहुत ही आसान है, ठीक है। एक्यूमुलेटर मेरा एक रजिस्टर होता है ए, उसमें मैंने क्या किया है, जीरो पाँच मैंने एक वैल्यू जो है जीरो पाँच वैल्यू वो मैंने एक्यूमुलेटर में ले ली। ये, ये एच क्यों लिखा है, हेक्साडेसिमल वैल्यू है इसलिए। ये हैश क्यों लिखा, क्योंकि ये कांस्टेंट वैल्यू है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ये, ये मान के चलिए कि मैंने जीरो फाइव एक्यूमुलेटर में डाल दिया, जो एक्यूमुलेटर का वैल्यू था वो मैंने एक दूसरे रजिस्टर में रख दिया है आर वन में। अब एक्यूमुलेटर में मैंने एक जीरो थ्री करके ये वैल्यू ली है और ये जीरो थ्री वैल्यू मैंने एक्यूमुलेटर में ले ली है, क्योंकि पुराना एक्यूमुलेटर का पुराना वैल्यू तो मैंने रजिस्टर में रख दिया। अब एक दोनों रजिस्टर और एक्यूमुलेटर को मैंने जोड़ दिया है तो उनका एडिशन आ गया, और जो भी फाइनल आंसर था वो मैंने आर टू एक दूसरे रजिस्टर में मूव कर दिया है। बस एक छोटा सा दो नंबर को जोड़ने का प्रोग्राम है। इसको मैं सेव करता हूँ और कंपाइल कर लेता हूँ। ये देखिए मेरा असेंबली कंप्लीट हो गई है और ये मेरा, मेरे को कोई भी एरर नहीं आई है इसमें। चलिए अब मैं इसको डीबग करने के लिए जाता हूँ। तो मैं डीबग करने के लिए जाता हूँ। हम कील को एवोल्यूशन वर्जन में यूज़ कर रहे हैं। एवोल्यूशन वर्जन आपके लिए सफिशिएंट है सीखने के लिए, तो आपको किसी इसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी देखिए अब ये मेरा प्रोग्राम चालू होता है। अब मैं आपको इसको ध्यान से, आप ध्यान से समझिए। मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि microcontroller कैसे काम करता है, हम उसी चीज़ को अभी प्रैक्टिकली देख रहे हैं। देखिए जैसे ही मेरा पावर अप हुआ तो ये जो प्रोग्राम काउंटर है ना, इसका वैल्यू है जीरो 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 जीरो, क्योंकि ये रैम के अंदर ये रजिस्टर है और पावर अप पे इसका वैल्यू रहता है जीरो जीरो। तो जीरो जीरो क्या हुआ, ये जो हमने जो प्रोग्राम लिखा है, ये प्रोग्राम असेंबली होने के बाद ये कुछ इस टाइप का आया है। अगर आप इस प्रोग्राम को अगर आप देखेंगे मेमोरी के अंदर तो कैसा लिखा हुआ है ये, seven four zero five, seven four zero five F nine seven four zero three seven four zero three two nine F A. Only ये जो कन्वर्जन वैल्यू है यही वैल्यू मेरा मेमोरी के अंदर जाता है। Only inside the microcontroller only यही वैल्यू जाता है। चाहे आप किसी भी लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखो, अल्टीमेटली वो यहाँ पे आके इस तरीके से ही microcontroller के अंदर जाता है। और, और अगर और गहराई से समझना है तो ये भी हेक्साडेसिमल कोड है, इनका भी बाइनरी इक्विवेलेंट हो जाता है। तो zero one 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 ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो ऐसा करके ये सेवेंटी फोर है, ठीक है। अगर आप समझ रहे हैं इसको तो ठीक है, नहीं भी समझ रहे हैं तो कोई ऐसा आफत नहीं है। ये आपने जो भी प्रोग्राम लिखा है उसका ये कन्वर्जन है, बस आप ये मान के चलिए। अभी अभी देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, अभी मेरा प्रोग्राम काउंटर में है ज़ीरो। इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा, पूरा ध्यान लगा के। प्रोग्राम काउंटर में है मेरा ज़ीरो। सो जैसे ही पावर अप होता है, जैसे ही पावर अप होता है, microcontroller पूछता है प्रोग्राम काउंटर से क्या करूं, तो प्रोग्राम काउंटर बोलता है जीरो जीरो पे जाओ। अब वो जब जीरो जीरो पे जाता है तो उसको जीरो जीरो पे मिलता है इंस्ट्रक्शन सेवन फोर। अब सेवन फोर का मतलब क्या है? सेवन फोर का मतलब उसको, सेवन फोर का मतलब उसको अच्छे से पता है। ये देखिए कि ये पीडीएफ है मेरा, ये पीडीएफ है। अगर आप इसमें सेवन फोर सर्च करेंगे, सेवन फोर अगर आप सर्च करेंगे, सेवन फोर का मतलब होता है, सेवन फोर का मतलब होता है ए कॉमा डाटा, मतलब जो भी डाटा है वो हम एक्यूमुलेटर में मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो अब देखिए आप यहाँ पे क्या हुआ हमारा, ये हमने कील के अंदर ये जो पाँच है ना वो हम एक्यूमुलेटर में मूव करेंगे। तो अब अगर मेरे को इसे एक स्टेप में मूव करना है तो ये एक बटन रहता है, इसको मैंने दबाया। अभी देखो एक्यूमुलेटर में वैल्यू यहाँ जीरो है, ध्यान से देख लो, एक्यूमुलेटर में वैल्यू जीरो है। अभी मैं एक, एक स्टेप मूव करता हूँ, देखो अभी क्या हुआ, ये जो जीरो फाइव था ना वो एक्यूमुलेटर में आ गया। इतना ही नहीं, इसके साथ एक और मैजिक हुआ है कि जो प्रोग्राम काउंटर है वो ऑटोमेटिकली जीरो दो पे चला गया। ऑटोमेटिकली जीरो दो पे क्यों चला गया? क्योंकि ये जो बाइट है ये जीरो जीरो पे लिखी है, ये बाइट जीरो वन पे लिखी है। सो मेरा अगला इंस्ट्रक्शन वो जीरो दो पे ही है, एफ नाइन। अब एफ नाइन का मतलब क्या है, अगर मुझे ये देखना है तो मैं यहाँ आके एफ नाइन सर्च कर सकता हूँ। एफ नाइन का मतलब है move A comma R one, जो भी ए में है वो आर वन में कॉपी हो जाएगा। तो अब देखिए ए में क्या है, पाँच, अब ये कॉपी हो जाएगा आर वन में। आर वन अभी तो जीरो है, लेकिन चलिए एक स्टेप में एग्जीक्यूट करता हूँ। ये देखो आर वन हो गया पाँच, ठीक है। और अभी ये मेरा जो ए है, अभी जो मेरा ए है, ए, ए नहीं, अभी देखिए जो मेरा प्रोग्राम काउंटर है वो हो गया zero three, automatically zero three हो गया। अब जीरो थ्री पे क्या लिखा हुआ है, जीरो थ्री पे लिखा हुआ है seven four zero three. Seven four का मतलब वही रहता है डाटा आप एक्यूमुलेटर में लेंगे। तो अभी एक्यूमुलेटर में पाँच है, लेकिन इस इंस्ट्रक्शन के बाद ये तीन हो जाएगा। चलिए देखिए इसको मैंने किया, ये देखिए जीरो तीन हो गया, समझ रहे ना। अभी अब हमारे पास दोनों हो गए, मतलब अभी हमारे पास आर वन में वैल्यू आ गई है पाँच और एक्यूमुलेटर में वैल्यू आ गई है तीन। अभी हम इनको ऐड करेंगे। कैसे ऐड करेंगे? इंस्ट्रक्शन है ऐड, इसका कन्वर्जन क्या है टू नाइन। अगर हमें ये देखना है तो हम यहाँ जाके अगेन इसको सर्च कर सकते हैं, कंट्रोल एफ करके टू नाइन किया, तो ये देखिए टू नाइन मतलब addition of A comma R one, ठीक है। अब हम इसको एग्जीक्यूट कर देते हैं वन स्टेप। ये वन स्टेप हमने एग्जीक्यूट किया तो देखिए एट हो गया, फाइव और थ्री का सम एट हो गया। अभी हम हमारा लास्ट स्टेप पे हैं, इसकी देखिए प्रोग्राम काउंटर में अभी वैल्यू है छः, ठीक है। तो हम अभी छठे इंस्ट्रक्शन पे हैं, लाइन लाइन नंबर सिक्स पे हैं हम, मेमोरी एड्रेस सिक्स पे हैं। और हमें क्या करना है, ए कॉमा आर वन, जो जो भी ए का वैल्यू है वो are to में जाने वाला है। तो अभी are to मेरा खाली है, are to है ज़ीरो। जैसे ही मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा ये मेरा एट हो जाएगा, ठीक है। इसके आगे मैं एग्जीक्यूट नहीं करूँगा क्योंकि आ, हमारा इससे आगे हमने कोई इंस्ट्रक्शन नहीं लिखे, लेकिन हमारा एडिशन ऑफ टू नंबर का प्रोग्राम हमने बनाया है और उसको रन किया है। तो आ, मुझे पूरा विश्वास है आपको ये थोड़ा बहुत समझ में आया होगा कि कील में पहला प्रोग्राम कैसे बनाते हैं, उसको डीबग कैसे करते हैं, रन कैसे करते हैं, है ना। और आ, अभी हम आपको आगे असाइनमेंट दे रहे हैं, आप इसको असाइनमेंट करिए। और इसके अलावा अगर कोई और आपको डाउट हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर हमसे कुछ गलती हुई हो तो वो बताइए, हम उसको निश्चित रूप से सुधारने का प्रयास करेंगे। चलिए, धन्यवाद।